राम ना जिएंगे हनुमान के बिना और ना हनुमान जिएंगे राम के बिना।
देखिए, संतुष्ट हम नहीं हैं।
ना अपने बीवी को, ना बच्चे को, ना पढ़ाई लिखाई। सरकार बोलती है कि बेटी पढ़ाओ बेटी बढ़ाओ।
बात हुई है कि हम दिए ज्ञापन और कहे भी है कि आप लोगों का दो दिन में कुछ अच्छा हो जाएगा।
जी सर, दो दिन का आश्वासन मिला है, लेकिन दो दिन के बावजूद बजाय हम दस दिन रुके यहाँ रुकेंगे।
दो दिन
और ये लाई मिलती थी, लाई खा के गुड़ खा के अपना दिन बिता रहे थे।
दस दिन इंतजार करने के बाद भी अगर कोई रिजल्ट नहीं आता है तो क्या करने वाले हैं?
फिर पुनः हम अपने साथियों से विचार करके फिर एक समय निश्चित करके यहाँ एक विशाल धरना प्रदर्शन फिर पुनः करेंगे।
क्योंकि हम हमारे साथी चौकीदार साहिबान बीमार भी हो गए, हमने भी इलाज कराया है।
हम तो सरकार से यही चाहते हैं जल्दी से जल्दी हम लोगन का जो है वेतन भत्ता जितना जो चीज़ लागू कर रही हो वो हमारा लागू कर दे।
लोग चौबीस दिन से यहाँ पर जो रुके हुए थे, बहुत दिक्कत झेलनी पड़ी। यहीं आसमान के नीचे ठंड लग रही थी और ये लाई मिलती थी, लाई खा के गुड़ खा के अपना दिन बिता रहे थे। इसी तरह से ठंडक में कुछ लोग बीमार भी हो गए, हॉस्पिटल भी गए थे, एंबुलेंस भी आई थी। अब भगवान न करें कि जो हमारे लोगों को दुश्मन हो ऐसी रात गुजारनी पड़े। और हम गरीबों को अगर माननीय मुख्यमंत्री जी नहीं सुनेंगे तो कौन सुनेगा? हम लोगों के पास एक ही रास्ता होगा, या तो मर जाएंगे, ये दोबारा ना आना पड़े। हाथ जोड़ कभी मैं कह रहा हूँ, हम लोगों की कृपा करके सुने, सुनवाई करें। चौकीदार से ज़्यादा कोई गरीब है नहीं। अगर चौकीदार नहीं सुनते हैं तो हम समझते हैं कि हमारी सरकार भी गरीब विरोधी सरकार है।
चौबीस दिन आप लोगों ने धरना प्रदर्शन यहाँ पे किया, उसके बाद आप लोग अभी क्या अपना धरना खत्म करने वाले हैं?
जी सर, दो दिन का आश्वासन मिला है, लेकिन दो दिन के बावजूद बजाय हम दस दिन रुके यहाँ रुकेंगे।
दो दिन के बाद कुछ नहीं होता है?
दो दिन के बजाय हम दस रोज रुकेंगे जब तक हमका उसका प्रमाणित लिखित नहीं मिलेगा। क्योंकि हम हमारे साथी चौकीदार साहिबान बीमार भी हो गए, हमने भी इलाज कराया है। ये मेरा बलरामपुर का स्टिकर है। ऐसा कोई नकली काम नहीं जो हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा परेशान है। पच्चीस सौ में हम क्या कर सकते हैं? ना अपने बीवी को, ना बच्चे को, ना पढ़ाई लिखाई। सरकार बोलती है कि बेटी पढ़ाओ बेटी बढ़ाओ, उसमें क्या कर सकते हैं सर? तो हमारी मांगे जो हैं अठारह हज़ार से कम नहीं होना चाहिए और चौकीदारों को चतुर्थ श्रेणी में लाना चाहिए। फिर जब हम उनका काम पूरा करें तो हमारा काम पूरा करें, जैसे कि राम और हनुमान की तरह कि राम ना जिएंगे हनुमान के बिना और ना हनुमान जिएंगे राम के बिना। तो हमारा चौकीदार तो हनुमान है, वो तो राम बने, राम तो खाली अयोध्या के थे, लेकिन अब तो राम पूरे उत्तर प्रदेश के हो। कम से कम सोचना चाहिए इस बात को।
मुख्यमंत्री से मिलने गए थे आप लोग, तो क्या आपसे मिले वो?
हाँ, वो नहीं मिले। बाकी कौन सा अधिकारी थे? एसीएम किसी को वो लोग चयनित किए थे, सीएम अधिकारी थे।
उनसे क्या बात हुई आप?
बात हुई है कि हम दिए ज्ञापन और कहे भी हैं कि आप लोगों का दो दिन में कुछ अच्छा हो जाएगा। हमने कहा भी, हमारी मांगे थी प्रथम कि हम लोगों को चौथी श्रेणी में दर्जा दिया जाए, अन्यथा अठारह हज़ार पाँच सौ हम लोग को चाहिए।
क्या क्या आपकी मांगे थी? तो उसके बाद उनका जवाब क्या आया?
वो कहे कि देखिए जो भी सरकार से फैसला आएगी वो बताएंगे हम, बाकी कुछ ना कुछ होगा आप लोगों का, ये नहीं बता सकते हैं कि हम क्या होगा, बाकी कुछ ना कुछ आप लोगों के लिए हो रहा है।
उनके आश्वासन से आप संतुष्ट होकर क्या धरना छोड़कर जा रहे हैं?
देखिए, संतुष्ट हम नहीं हैं, बाकी जब वो ने कहे हैं तो हमने कहा कि धरना छोड़ेंगे नहीं, स्थगित करेंगे हम लोग, स्थगित करेंगे, धरना हम समाप्त नहीं कर रहे हैं। हम उनसे कहा कि भाइयों से राय लेकर के दो दिन अगर आप कह रहे हैं तो दस दिन हम सर हम लोग मान जाएंगे, बाकी आ, फिर हम लोग धरना समाप्त नहीं कर रहे हैं, आ ना समाप्त के घड़ी में है, ये स्थगित कर करके हम लोग वहाँ से चले हैं।
दस दिन इंतजार करने के बाद भी अगर कोई रिजल्ट नहीं आता है तो क्या करने वाले आप लोग?
फिर पुनः हम अपने साथियों से विचार करके फिर एक समय निश्चित करके यहाँ एक विशाल धरना प्रदर्शन फिर पुनः करेंगे।
हम तो सरकार से यही चाहते हैं, हम तो सरकार से यही चाहते हैं जल्दी से जल्दी हम लोगन का जो है वेतन भत्ता जितना जो चीज़ लागू कर रही हो वो हमारा लागू कर दे। हमारे भगवान हैं सरकार, हमारा भगवान है, हम भगवान को पूजते हैं, हम मानते हैं। सरकार यदि हमारी नहीं सुनेगी तो हम कहीं के नहीं रहेंगे, हम यहीं यूको गार्डन में ही मर जाएंगे।
तो ये चौकीदार थे, अपने धरने को स्थगित करने की बात कर रहे हैं और इन्होंने 10 दिन का टाइम दिया है कि 10 दिन वेट करेंगे और उसके बाद अगर कोई रिजल्ट नहीं आता है तो पुनः फिर से ये अपना धरना चालू करेंगे।